नमस्कार, आज हमने मैंगो पुडिंग बनाया है, ये आम का लास्ट ही सीजन जा रहा है, मैंगो पुडिंग बनाने के लिए हमने तीन बड़े बड़े आम लिया है, ये बहुत ही गुदेदार आम है, इस आम को माल्दा करके बुलाते हैं, ये बहुत ही मिठा आम होता है, सारे आम को हमने तीन भागों में काट लिया है, और इस तरह से सारे का पल्प निकाल लेते हैं, एक बरतन में, ये आम बहुत ही मिठा होता है, बड़ा ही रसीला होता है, देखे, सारे का हम पल्प निकाल लिये, अब इसे हम जार में डाल कर, इसमें हम फुल क्रीम वाला एक कप बूधी इसमें हम डालते हैं, और आप चाहें तो इसमें चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने चीनी नहीं डाला है, क्योंकि ये मीठा होता है, और जादे चीनी मीठा नहीं पसंद करते हैं, हम लोग, अब इसे एक कराही में डाल कर, और इसे ग्यास पे इसे हम चलाएंगे, इधर दो से तीन चम्मच कस्टर्ड पॉडर लिये हैं, इसे रूम टेंपरेचर वाले दूध में हम इसे मिला लेंगे, और इधर देखिए आम ठीक होड़ा है, इसमें हम कस्टर्ड पॉडर डाल दिये, अब इसे चलाएंगे, ये थोड़ा ठीक हो जाए, तो इसे हम ग्यास पर से हटा देते हैं, अब थोड़ा सा पानी, दो से तीन चमच पानी लेंगे कराही में, और इसमें हम कुछ चिनी, तीन-चार चमच चिनी कैरमेल होने के लिए, चलाते रहेंगे, और देखिए ये कैरमेल हो रहा है, आप अपने टिस्ट के अकॉर्डिंग चिनी इसमें डाल सकते हैं, अब एक बॉल में हम सारे कैरमेल को फैला लेंगे, फैला लेने के बाद इसमें हम अच्छी तरह से इसको फैला रहा है, ये काम हम सावधानी से करेंगे, और क्विकली करेंगे, क्योंकि कैरमेल में थोड़ा सा भी हवा के संपर्क में आता है, तो ये जम जाता है, अब इसमें हम मैंगो का प्यूरी डाल दिये, अब इसे हम फैल से टाक करके, इसे फीज में हम डाल देंगे फीजर में, एक दो घंटे के लिए, जादे आइस्क्रीम के तरह इसे हाड नहीं करना है, देखे, दो से तीन घंटा हो गया, थोड़ा हाड हो गया, जादे हाड नहीं करना था, देखे, तियार हो गया, अब इसे हम सर्व करेंगे, यह बहुत ही टेस्टी बनता है, और बनाने में भी जादे जंजट नहीं होती है, और क्विकली बन भी जाता है, आप भी बनाएगा, टेस्ट किजिएगा, और टेस्ट करके कॉमेंट किजिएगा, लाइक किजिएगा, धन्यवाद,